श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, आजकल की जो भागम भाग की ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में हम घंटों एक स्थान पर आसन लगाकर और भगवान का ध्यान नहीं कर सकते। क्योंकि यदि हम घंटों एक ही स्थान पर आसन लगाकर भगवान का ध्यान करेंगे तो फिर हम अपना सांसारिक कार्य नहीं कर पाएँगे। लेकिन इसके बाद भी जिन परमपिता परमात्मा ने हमें इस पृथ्वी पर भेजा है, हमारा कर्तव्य बनता है कि हम उस परमपिता परमात्मा को याद करें। तो एक विचारणीय प्रश्न है कि किस प्रकार से हम सांसारिक कार्यों का और ईश्वर संबंधी ध्यान का गठजोड़ बिठा सकें। हम कैसे उपाय करें जिससे कि हम भगवान का ध्यान भी कर लें और हमारे सांसारिक कार्य भी बाधित न हो। तो यद्यपि ये सारे सूत्र आप सभी श्रीमानों और सज्जनों को मालूम है, फिर भी मैं अपने क्षुद्र ज्ञान के द्वारा आप लोगों की सेवा में प्रस्तुत कर रहा हूँ। अगर कहीं कोई गलती हो जाए तो अल्पज्ञानी समझकर मुझे क्षमा करिएगा। तो भगवान जी, जब हम सर्वप्रथम प्रातःकाल जब हमारी नींद खुल जाए तो हमारा ऐसा नियम होना चाहिए कि प्रथम जो नाम निकले हमारे मुख से, वो हमारे इष्ट देवता का नाम हमारे मुँह से निकलना चाहिए। दूसरा, फिर जब हम पृथ्वी पर पैर रखें, इसके पहले फिर एक बार हमें अपने इष्ट देवता का ध्यान कर लेना चाहिए। तो इस प्रकार से हम बिस्तर जब त्याग करते हैं तो उसके पहले ये दो बार हमारे द्वारा भगवान का मानसिक रूप से जाप हो जाता है। अब फिर जब हम नित्य क्रिया से फारिग हो जाएँ, तो हमें अपने माता और पिता, इन दोनों का जब हम चरण वंदन करें, जब इनका स्मरण करें तो एक एक बार उस समय भी हमें अपने इष्ट देवता का नाम स्मरण कर लेना चाहिए। तो इस प्रकार से ये चार बार हमारे द्वारा भगवान का स्मरण यहाँ पर कर लिया जाता है। फिर जब हम स्नान करने के लिए जाएं तो उस समय भी दोनों हाथ जोड़ करके और हमें भगवान को नमस्कार कर लेना चाहिए। पांच बार स्मरण हो गया भगवान का। और स्नान के पश्चात जब हमारे सामने भोजन प्रसाद दिया जाए तो हम भोजन ग्रहण करें, इसके पहले भी एक बार हम भगवान को स्मरण कर लें। तो बंधुओं, अनायास ही इस प्रकार से हम छह बार भगवान को याद कर चुके होते हैं। इसके बाद हम अपने कार्य क्षेत्र में चले जाएं, खूब दिन भर बेफिक्र होकर के कार्य करें। जब घर आए, संध्या का समय हो जाए तो कम से कम एक बार उस समय भी भगवान का हम नाम ले लें। सात बार जो है बिना परिश्रम किए अनायास ही हमारे द्वारा भगवान याद कर लिए गए। इसके बाद में जब हम रात्रिकालीन भोजन करें, उस समय एक बार हम याद कर लें भगवान को। और अंतिम नौ बार जब हम अपने बिस्तर पर शयन करने के लिए जाएं तो उस समय भगवान के चरणारविंदों का अपने हृदय में ध्यान करें। तो इस प्रकार से नौ बार हमने भगवान की मानसिक पूजा कर ली। कोई हमारा इसमें अतिरिक्त समय नहीं लगा, कोई हमारा इसमें द्रव्य खर्चा नहीं हुआ। कहा गया है कि जो हम ज़ोर से भगवान का नाम लेते हैं अथवा जो ऐसी पूजा जिसे कि लोग देखते हैं, ऐसी पूजा हम करते हैं, उससे कहीं करोड़ गुना ज़्यादा पुण्य फल हमारे द्वारा हम जो मानसिक जाप करते हैं, जो हम मानसिक पूजा करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा पुण्य फल हमें प्राप्त होता है। तो बंधुओं, मैंने यह नौ समय आपको बताए हैं भगवान को याद करने के लिए। इन समय में लिया गया भगवान का एक नाम भी करोड़ गुना हो जाता है। बंधुओं, इन नौ समय में भगवान का नाम लेने के लिए मैं यह नहीं कहता कि आप घंटों आसन लगाइए और उसमें ध्यान लगाने के लिए आप घंटा या दो घंटा बैठिए। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कहता, क्योंकि आज का समय लंबी पूजा करने की इजाज़त नहीं देता, क्योंकि आप एक एक घंटे यदि पूजन करने के लिए बैठेंगे तो बंधुओं, आपके अन्य दूसरे सांसारिक कार्य बाधित होंगे। इसीलिए मैं आपसे अनुरोध करता हूँ, यदि हो सके और मेरे अनुरोध पर आप ध्यान दे सकें तो ये जो नौ समय मैंने बताए हैं बंधुओं, इन नौ समय में एक एक बार आप भगवान का नाम स्मरण कर लिया करेंगे तो आपकी मेरे ऊपर बड़ी दया होगी। यदि पूरे नौ समय भी, पूरे नौ समय में भी आप भगवान का नाम नहीं ले सकें तो आप एक निश्चित समय बना लीजिए कि मुझे इस समय भगवान का नाम लेना ही है। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी दूसरे विषय के साथ आपकी सेवा में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।